Morning students, welcome to online classes of Shreeji Public School student. Today I will explain remain chapter 10, okay, Yuki and the tsunami. Student जब युकी ने सारी बोरियों में आग लगा दी तो सभी लोगों को बोला कि अरे आग लग गई, आग लग गई और आप फटाफट से आ जाओ इधर, यहाँ पे सारे में आग लगी हुई है, इस माउंटेन पर चढ़ाओ। सारे लोग डर की वजह से, आग की डर की वजह से सारे लोग माउंटेन पर चढ़ गए हैं और सभी लोग युकी को चिल्लाने लगे हैं कि तुमने सारी बोरियों को आग लगा दी और हमारा जितना भी हमने यहाँ पर क्रॉप उगाई थी, जितनी भी फसल उगाई थी, तुमने सारी फसल को वेस्ट कर दिया। उसके मम्मी पापा जो हैं वो भी उसको उसकी तरफ भौहें चढ़ाकर बहुत ही चिल्लाने लगते हैं। युकी अपने सर को बिल्कुल नीचे की तरफ झुका लेता है, लेकिन तभी थोड़ी देर बाद क्या होता है, कोई चिल्लाता है, देखो यहाँ पर the edge of the horizon was long dim line. लेकिन जो आ, जो समुद्र की लहरें थी वो बहुत एकदम काली काली दिखाने दिखाई देने लगी हैं और उसकी जो लहरें थी अब वो बहुत मोटी मोटी होने लगी हैं धीरे धीरे और वो बढ़ती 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 धीरे धीरे बढ़ती ही जा रही हैं और बहुत दूर तक फैलती जा रही हैं। अब जो समुद्र था वो रिटर्न हो रहा है, फिर से वापस से अब पीछे की तरफ बढ़ रहा है, जहाँ से वो वापस चला गया था वहीं पर आना शुरू हो गया है। और उसके बाद a a tsunami struck the people, सारे लोग चिल्लाने लगते हैं कि ये तो बहुत बड़ी सुनामी है। सभी लोग जो हैं बहुत ज़ोर ज़ोर से शोर करने लगते हैं, सभी जगह बस शोर सुनाई दे रहा है और बहुत ज़ोर ज़ोर से जो है थंडर होने लगा है। सारी चीज़ों को जो हिल्स हैं उनकी तरफ से होकर जो सुनामी है वो जा चलती जा रही है। जो पानी है बहुत ज़्यादा लहरें हैं बहुत ऊंची ऊंची उड़कर उठकर आ रही हैं। इसी से और उन लोगों के ऊपर भी बहुत ज़ोर से स्प्रे टाइप आप देख सकते हैं, बहुत ज़ोर से एकदम पानी का बहाव है तो उनके ऊपर भी पानी जो है वो आने लगा है। सारे लोग जो हैं वो रोने लगे हैं कि उनकी जो ज़मीन थी वो उन्होंने जो खेती उगाई थी वो सारी चीज़ें नष्ट हो गई हैं। Twice three times five times of sea struck the land and abated but each time with struck less strong. बार बार उस समुद्र की तरफ से बार बार वो लहरें गांव की तरफ आती हैं। फाइनली सी जो है वापस नॉर्मल हो गया है हर और अपनी जगह पर चला गया है। इसी से जो सी है अब इतना ज़्यादा हॉरिबल दिखाई नहीं दे रहा है। माउंटेन पर सारे लोग बहुत लंबे समय तक खड़े रहे और एक भी वर्ड वो बिल्कुल नहीं बोले। हर कोई जो है वो बिल्कुल चुप नीचे नजरें गड़ाए खड़ा हुआ है। उसके बाद सभी लोग नीचे वापस अपने गाँव की तरफ उतर कर आए हैं और सभी अपने जले हुए खेतों की तरफ देख रहे हैं और यूकी से जो है हुई आवाज़ में माफ़ी मांग रहे हैं। यूकी के फादर जो है वो भी बहुत धीरे से बोलते हैं, बेटे तुमने हम सबको बचा लिया। और सारे लोग जो हैं वो यूकी को thank you बोल रहे हैं और अब वो बोल रहे हैं कि आज हम सचमुच आज की रात हम राइस हार्वेस्ट जो है फेस्टिवल सेलिब्रेट करेंगे। वो इसलिए कहते हैं क्योंकि हम आज इसे इसलिए सेलिब्रेट करने जा रहे हैं क्योंकि आज हम लोग ज़िंदा हैं। And they cheered with relief and admiration at brave Yuki. वो यूकी की बहादुरी के लिए इस सेलिब्रेट को, इस फेस्टिवल को मनाना चाहते हैं। Who had saved the then 400 lives of that day, जिसने उस दिन 400 से ज़्यादा लोगों की जान बचा ली थी। इसी वजह से आज वो फेस्टिवल मनने वाला है tsunami आने के बाद भी। Okay student, I hope you have understood this chapter. Okay, thank you.